तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दो स्टॉक्स के बारे में जिनका नाम आपने ऑलरेडी थंबनेल पे देख ही लिया है। तो इन दोनों को मेनली हम टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू से एनालाइज करने वाले हैं। टेक्निकली इन दोनों की क्या सिचुएशन है वो हम यहाँ पर समझने वाले हैं, लेकिन साथ ही में देखिए कुछ फंडामेंटल इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स भी आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। तो ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप बिना स्किप करें देखिएगा। तो सबसे पहले हम यहाँ पर बात करेंगे लेटेंट व्यू एनालिटिक्स के बारे में। आईटी सेक्टर की कंपनी है, mainly data and analytics domain को ये कंपनी केटर करती है और इसका अच्छा खासा यहाँ पर आप कह सकते हैं कि एक पकड़ है इस सेगमेंट में, इस डोमेन में। टेक्निकली अगर हम बात करें तो ऊपरी स्तरों से ये स्टॉक अभी देखिए 53% करेक्शन पे हमको देखने को मिल रहा है। इसका आईपीओ आया था नवंबर 2021 के आसपास और तब से लेकर ये स्टॉक गिर ही रहा है। और तब हमने इसको अवॉइड करने के लिए भी बात करी थी, लगातार मैंने कहा था कि लेटेंट व्यू को अवॉइड करना है क्योंकि इसके वैल्यूएशंस जो हैं अनसस्टेनेबल नज़र आ रहे थे और इस जिस सेगमेंट में ये कंपनी काम कर रही थी उसमें बड़ी कंपनीज ऑलरेडी काम कर रही थी। तो ये देखिए स्टॉक में टेक्निकली बात करें तो हायर लोअर हाइज हमको बनते हुए देखने को मिल रहा है। देखिए पहले ये हाई था, फिर lower high, then lower high, फिर ये हाई, देन उससे lower high and then again lower high. तो लोअर हाइज लोअर लोज की श्रेणी हमको देखने को मिल रही है, पैटर्न यहाँ पर देखने को मिल रहा है। हालांकि कुछ टाइम से स्टॉक कंसोलिडेट करा और ये वीकली चार्ट पे, वीकली टाइम फ्रेम पे हम इसको अभी देख रहे हैं। तो मेरे हिसाब से देखिए इसको अभी अवॉइड करना चाहिए क्योंकि टेक्निकली बहुत स्ट्रॉन्ग नज़र नहीं आ रहा है। स्टॉक मुझे लगता है 316 के आंकड़े को फिर से टच कर सकता है। अभी भी वैल्यूएशन बहुत ज़्यादा इसके अट्रैक्टिव नहीं है, तो उस हिसाब से अभी टेक्निकली भी वीक नज़र आ रहा है, वैल्यूएशन वाइज भी बहुत अट्रैक्टिव नहीं है, तो इसको मुझे लगता है अभी अवॉइड करना चाहिए। अगर बाय करना है तो करीब करीब इसको 422 का लेवल एक बार आप क्रॉस करने दीजिए, सस्टेनेबल ब्रेकआउट देने दीजिए विद वॉल्यूम, तब यहाँ पर बाय किया जा सकता है। तो यहाँ पर अगर फंडामेंटली बात करें तो कंपनी फंडामेंटली अच्छी है, रिजल्ट अब की बाहर भी इसके अच्छे आए हैं। मैनेजमेंट गाइड करता है 25 से 28% के ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन, लेकिन ये लगातार यहाँ पर 29-30% के मार्जिन पोस्ट करे, जो कि अच्छी बात है। यहाँ पर डेट फ्री कंपनी है, एफ आईज अपना थोड़ा सा यहाँ पर इंटरेस्ट वापस से दिखाते हुए नज़र आ रहे हैं, जो कि पॉजिटिव है। लेकिन वैल्यूएशन अगेन देखिए 70 के पी पे ये स्टॉक चल रहा था, आई थिंक 80 के पी के आसपास गया था, तो वो अनसस्टेनेबल था, इसलिए हमने मना किया था। लेकिन अभी भी मुझे लगता है थोड़ा इसको वेट एंड वॉच कैटेगरी में डालना चाहिए, अभी इसको अवॉइड करना चाहिए। लेकिन अगर ये वापस 300 के लेवल्स के आसपास आता है या 250 के लेवल के आसपास आता है, अगर इसने 316 का लेवल तोड़ा तो और नीचे आ सकता है, फिर और जितना नीचे आएगा उतना अट्रैक्टिव होता जाएगा, फिर इसको कंसिडर किया जा सकता है। अब मैं क्यों बोल रहा हूँ कंसिडर किया जा सकता है, उसके पीछे रीज़न है। देखिए जो डेटा एंड एनालिटिक्स पार्ट है, जो ये सेगमेंट है, ये जो डोमेन है, इसकी ग्रोथ काफ़ी अच्छी खासी एक्सपेक्टेड है। 15 से 20% इंडस्ट्री इस सेगमेंट लेवल पे हमको ग्रोथ देखने को मिल सकती है ओवर द टू थ्री ईयर्स, मतलब अब 2024-25 के आसपास की अगर मैं बात करूं तो अच्छी खासी ग्रोथ इस सेगमेंट में आ सकती है। कंपनी लगातार नए नए जो लोगोज हैं वो एडिशन हमको देखने को मिल रहा है। इनऑर्गेनिक ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज़ यहाँ पर वो तलाश कर रही है कंपनी, ठीक है। इसके लिए इन्होंने आई थिंक अच्छा खासा डेढ़ सौ करोड़ के आसपास का रिजर्व भी यहाँ पर मेंटेन किया है। और अब यहाँ पर एक और बड़ा रिस्क ये था कि इसका जो अभी है रेवेन्यू कंट्रीब्यूशन वो 95% यूएसए से आ रहा है, लेकिन अभी मैनेजमेंट लगातार यहाँ पर बात कर रहा है इनऑर्गेनिक ग्रोथ की, और साथ ही साथ वो they are trying to expand in Europe and Asia Pacific जो रीजन है उसकी बात करें तो वहाँ पर वो एक्सपेंड कर रहे हैं, जिसके लिए ये हायर कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर जो लीड है, जो जो मेन लीड टीम है वो यहाँ पर हायर ये कर रहे हैं, जिसके लिए इन्होंने सेल्स ऑलरेडी यहाँ पर सेल्स टीम को ऑलरेडी यहाँ पर काम पे लगा दिया है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो फ्यूचर के ट्रिगर्स हैं। अगर ये सब चीज़ सही हुई तो Latent View अच्छा कर सकता है, अगर सही नहीं हुई तो यहाँ पर स्टॉक और गिर सकता है। तो अभी at this point of time wait and watch कीजिए, थोड़ा टाइम देना चाहिए इसको। अभी भी बहुत ज़्यादा पुरानी कंपनी नहीं हुई है, लेकिन मुझे लगता है अभी यहाँ पर टाइम देना चाहिए, एटलीस्ट दो क्वार्टर का और यहाँ पर टाइम दीजिए, फिर देखते हैं क्या होता है, तब इसको वापस से हम कवर करेंगे। तो ये हो गई पहली कंपनी। दूसरी कंपनी दोस्तों आईजीएल इंद्रप्रस्थ गैस लिमिटेड, शानदार कंपनी है। अगर हम यहाँ पर बात करते हैं सीएनजी की, तो इंद्रप्रस्थ गैस लिमिटेड की यहाँ पर ऑलमोस्ट मोनोपोली है। अगर मैं यहाँ पर बात करता हूँ दिल्ली रीजन की, उस रीजन के आसपास की बात करता हूँ, तो यहाँ पर ऑलमोस्ट मोनोपोली है, डेट फ्री कंपनी है। और यहाँ पर लगातार अभी हमने देखा है स्टॉक में गिरावट देखने को मिली, लेकिन अभी यहाँ पर टेक्निकली स्टॉक अच्छा नज़र आ रहा है। सबसे पहले वीकली चार्ट पे अगर देखें तो ये जो गिरावट थी ऊपरी स्तरों से अब यहाँ पर संभलती हुई नज़र आ रही है। बेस ये शिफ्ट, बेस ये बना, फिर उसके बाद बेस, बेस ऊपर शिफ्ट हुआ, की मूविंग एवरेज इसके ऊपर स्टॉक ट्रेड कर रहा है। यहाँ पर अच्छे वॉल्यूम थे, कंसोलिडेशन में वॉल्यूम जो है ड्राइड आउट होते हुए नज़र आ रहे हैं, तो स्टॉक यहाँ से लग रहा है कि ऊपर जा सकता है। जी हाँ दोस्तों, हालांकि इस बार के नंबर अच्छे नहीं आए थे, आप देखिए मार्जिन्स काफ़ी ज़्यादा टूटे हैं, ठीक है। साथ ही साथ यहाँ पर जो प्रॉफिटेबिलिटी थी वो भी इम्पैक्ट होती हुई नज़र आई क्वार्टरली बेसिस पे, लेकिन आगे के ट्रिगर्स यहाँ पर अच्छे नज़र आ रहे हैं और उसकी वजह से टेक्निकली भी हमको ये चीज़ दिख रही है। शॉर्ट टर्म में स्टॉक अप ट्रेंड में आ रहा है, वॉल्यूम्स यहाँ पर नज़र आ रहे हैं। तो शॉर्ट टर्म इश्यूज थे इसके साथ, गैस परचेज कॉस्ट काफ़ी हाई थी, पॉलिसी थोड़ा सा यहाँ पर इश्यूज थे जिसकी वजह से मार्जिन्स टूटते हुए नज़र आए, वॉल्यूम्स गिरते हुए नज़र आए, हमने देखा अभी थोड़े टाइम पहले की यहाँ पर बात है। लेकिन फ्यूचर के ट्रिगर्स ये हैं कि देखिए यहाँ पर गैस परचेज कॉस्ट वापस से इंप्रूव होती हुई नज़र आ रही है, जो पॉलिसी सपोर्ट है वापस से यहाँ पर आता हुआ नज़र आ रहा है, जिसकी वजह से मार्जिन्स और वॉल्यूम्स आईजीएल के बढ़ सकते हैं आने वाले समय में। और साथ ही साथ न्यू जोग्राफिकल एरियाज़ यहाँ पर लगातार वो अपनी प्रेजेंस बढ़ा रहे हैं, इसकी वजह से भी वॉल्यूम ग्रोथ होती हुई नज़र आ सकती है and it will directly positively impact the margins as well. And एक और यहाँ पर ट्रिगर है कि देखिए जो सीएनजी व्हीकल्स हैं उसके लिए सेकंड फेज यहाँ पर शुरू हो रहा है, आ, जो है भारत स्टेज सिक्स इंजन्स की अगर मैं बात करूँ तो वो सीएनजी के लिए यहाँ पर शुरू हो रहा है अप्रैल 2023 में, और इसकी वजह से यहाँ पर ग्रोथ आती हुई नज़र आ सकती है। तो ये सारे ट्रिगर हैं, लेकिन इससे बड़ा एक और ट्रिगर है आईजीएल के लिए, वो है दोस्तों देखिए किरीट पारेख एक कमेटी है, इन्होंने रिकमेंडेशन दी है यहाँ पर कि जो एडमिनिस्ट्रेटिव जो प्राइसेस हैं, जो एपीएम है और जो नॉन एपीएम गैसेस हैं, ठीक है, उनकी प्राइसेस यहाँ पर नीचे लाई जा रही है। जो पहले अभी आई थिंक करीब जो मैं पढ़ रहा था करीब करीब 8.6 डॉलर के आसपास था, वो अभी यहाँ पर साढ़े छः डॉलर के आसपास आती हुई नज़र आएगी। तो यहाँ पर अगर ये प्राइस नीचे आता है तो अगेन यहाँ पर मार्जिन इंप्रूव होते हुए नज़र आएंगे। और ये रिकमेंडेशन ऑलरेडी गवर्नमेंट तक जा चुकी है। और जो संजय, अ, कुमार है आईजीएल के एमडी सीईओ, उनका कहना है कि ये इम्प्लीमेंटेशन अप्रूवल डेफिनेटली आता हुआ नज़र आएगा और हो सकता है कुछ ही समय में हमको ये अप्रूवल आता हुआ नजर आए, जिसकी वजह से अगेन आईजीएल में तेजी आ सकती है। तो आईजीएल को आप डेफिनेटली करंट मार्केट प्राइस पे, अ, इसको कंसिडर कर सकते हैं, इसको बाय किया जा सकता है। बाकी ये जो रिकमेंडेशन है कीरत पारिख वाली, आप गूगल पे जाके पढ़ सकते हैं, आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी। तो ये दो स्टॉक्स हैं, जहाँ पर पहला स्टॉक Latent View है, इसको मुझे लगता है अभी आपको अवॉइड करना चाहिए, लेकिन दूसरा आईजीएल है, इसको मुझे लगता है कि आप डेफिनेटली कंसिडर कर सकते हैं। तो ये है दोस्तों दो स्टॉक्स जिनके बारे में हमने बात करी, ओपिनियन मैंने आपके साथ साझा किया और कुछ यहाँ पर ट्रिगर्स एंड एस्पेक्ट्स शेयर किया। तो आई होप ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपका ओपिनियन क्या है इन दोनों स्टॉक्स के रिगार्डिंग, वो कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर शेयर कर सकते हैं। और अगर आपने ये वीडियो नहीं देखा है, कल का बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है जहाँ पर हमने बात करी है रिटेल निवेशक के पॉइंट ऑफ व्यू से कि हमको क्या करना है। बाकी देखिए ये जो कंट्रोवर्सी है, ये क्या इसका रुख आएगा आगे की तरफ, इसमें हम ज़्यादा डिस्कशन नहीं किया है, डिस्कशन यहाँ पर नहीं किया है, लेकिन हमको एज ए रिटेल निवेशक अडानी ग्रुप में क्या करना है वो हमने यहाँ पर बात करी। तो ये वीडियो आप जाके देख सकते हैं। हालांकि बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पर अपडेट्स है वो भी हमने कवर करी है, तो यहाँ पर रिसेंट वीडियोस आप ज़रूर जाके देख सकते हैं। ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.